इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटर्निट से ली गई है। हम इस वीड़ियो में किसी भी धवाई का प्रचार नहीं करतें। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। क्लोंपिक सीवी ड्राय सिर्फ एक एंटी बाउटिक दवा है जो कान, नाक, गले, छाती, फिफडे, दांत, त्वचा और मुत्रमार के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमन का इलाज करने में मदद करती है। या अन्य चिकित्साओं के प्रती प्रतिरोधी बैक्टीरिया को मारने में सक्षम है और इस प्रकार ट्यूबर क्लोसिस के इलाज में भी मदद करता है जो अन्य उप्चारों के लिए प्रतिरोधक है। आप अपने बच्चे को भोजन के साथ या भोजन के बिना क्लोमपिक सीवी ड्राय सिर्फ दे सकते हैं। इसे भोजन के साथ देना बहतर होता है क्योंकि इससे अवशोशन बढ़ता है और पेट में गरबड़ी होने का खत्रा कम होता है। डॉक्टर इसे दिन में दो से तीन बार देने की सलाह दे सकता है। दवा की खुराक इंफेक्शन के प्रकार उसकी गंभीरता और बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करती है। इसलिए दी गई खुराक को तैस समय पर और बताई गई सलाह के अनुसार ही ले। यदि आपका बच्चा दवा के सेवन के 30 मिंटों के भीतर उल्टी कर देता है, तो बच्चे को पहले शांत होने दें और फिर उसे वही खुराक दें। अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल डोज ना ले। क्लोंपिक सीवी ड्राइ सिर्प के कारण उल्टी, डायरिया, यानि की दस्त, मिचली आना, पेट में दर्द और अलजी हो सकते हैं। ये साइड इफेक्ट अपने आप कम हो जाने चाहिए। लेकिन यदि ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं, तो देर किये बिना अपने बच्चे के डॉक्टर से परमर्श करें। अलजी, दिल की समस्या, ब्लड डिसॉडर, जन दोश, वायुमार्ग में रुकावट, फिफडे की खराब, गेस्ट्रो इंटेस्टाइल समबंधी समस्या, स्किन डिसॉडर, लिवर कमजोर होना और किड्नी की खराबी सहित अपने बच्चे की पहले की सभी बिमारियों के बारे में डॉक्टर को बताएं, यह जानकारी डॉक्टर को खुराक में बदलाव करने और आपके बच्चे के पूरे इलाज की योजना बनाने में मदद करेगी, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.